हेलो एवरीवन विल्कम टो माई चानल इवनिंग गार्डन जैसे के अभी यह मन जो है जैनुरी का है और यह ही मन्त होता है जब हमारे गेंदे के पौधे कुछ इस तरह से हो जाते हैं मरने की कंडिशन पर आते हैं तो आज मैं आप लोग को बताओंगी कि इन पौधों से लि सीट्स कलेक करते हुए आपको बताना भूल गई थी लेकिन मैंने बहुत सारे सीट्स कलेक करके रखे यहां देखे और थोड़े निकाल भी लिए है अभी यह कुछ नहीं है यहां अंदर देखे आप मैंने बहुत सारे कलेक करके रखे गेंदे के सीट्स अभी हम क्या कि यह जो होता है ना इसमें से मैं आपको सीट्स निकालना बताती हूँ ममा हल्प में यह देखे कितने सारे है यह जो ऊपर की पेटल्स है ममा वो रिमॉव कर दे रहे है यह देखे एक प्लार में से मुझे कितने सारे सीट्स मिले है अभी मैं आपको पाटिंग मिक्स के बारे में बताती हूँ इसे में यहाँपर के ठ interess नहीं बताती हूँ मैं साथ में पानी मैं दो है मैंने साफ मिलाकर रखा है watering के time पर यही water दूंगी में होना अब ही यह देखें marigold का जो flowers seeds होते हैं उससे marigold को grow करना बहुत जादा असान होता है जादा परिशानी नहीं होती है germination ना हो ऐसी मुसीबत नहीं आती है बहुत जादा plants बना सकते हो आप सिर्फ एक flowers अभी हम इसके ओपर से soil डाल देंगे हलकी सी लेयर और इसके ओपर से watering कर देंगे तो अभी हमने seeds को लगा भी दिया है और साथ में watering भी कर ली है अभी आगया आपको वीडियो में देखने मिलेगा कि कितने दिन में इलो की कितनी growth हुई है and all तो वीडियो को लासक जरूर देखे तो अभी हमने जो marigold के seeds लगाई है यह उनकी update है मैंने 6th january को लगाया था और आज 16th january है तो बराबर 10 दिन के बाद का update है यह marigold के पौदों पे update आज है 19th jan पहले था 16th jan का update अभी है 19th jan का और मैंने 6th jan को इन्हें सो किया था आप देख सकते हो इनके ऊपर जो है leaves भी शेप लेने लग गई है marigold के पौदों का update आज है 26th और यह रही मेरे marigold के पौदों की condition marigold update आज है january की 30th marigold plant update आज है date 2nd feb और यह रहा हमारे पौदों का update तो आज है 11th feb तो एक तम 35 days के बाद का यह है marigold के seedlings का update और एक ही pot में बहुत सारे seeds लगाने की वज़े से यह बहुत जादा bushy लग रहा है तो सबको energy बराबर provide नहीं होगी तो इसके लिए आज मैं क्या करेंगे हम क्या करेंगे इसका reporting कर देंगे एक pot में दो-दो saplings लगाएंगे तो आज मैं आप लोग को बताती हूँ कि जब reporting करती हूँ तो मैं इसमें कौन सा fertilizer लेती हूँ तो चलिए देखते हैं आज हम इसके reporting साथ में potting mix भी बनाना बता दूँगी तो लास्त तक बने रही तो अभी मैं आप लोग को बताती हूँ क कि मैंने potting mix कौन सी यूज की है तो अभी इसमें आप लोग देख सकते हूँ 50% garden soil है 50% garden compost है साथी में आप लोग वहमी compost भी ले सकते हो और साथी में ये देखे sand लिया है और साथी में ये देखे neem खली है और साथी में डीएपी है ये वाला जो है wood ash है साथी में साफ लिया है और ये है apsom salt तो अभी हम इसको बहुत अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे उसके बाद में इसी में जो है हमारे marigold के plants जो है उसे ट्रांस्फर करेंगे हमने हमारी potting mix को अच्छी तरह से mix कर लिया है और अभी मैंने ये वाले pot में नीचे की तरफ जो है leaves रखे है और उसके ऊपर से जो है ये सारी वाली potting mix में डाल दूंगे कर दो कर दो करेंगे जो है जो हॉते हैं चया कि बाल बडिया और तर अच्छी अपने आ अच्छी उस्टार स्वगल इसी तरह दूसरे भी मैरी गोल्ड के जो पौदे हैं उल्लों को रिपॉर्ट कर लेंगे अब ही मैं आप लोग से मिलती हूँ रिपॉर्ट करने के बाद में अब ही हमने हमारे जो मैरी गोल्ड के सैपलिंग से उन्हें ट्रांसफर कर लिया है एक पॉर्ट में मैंने दो सैपलिंग्स लगाए है इसके साथी में मैं आपको बता दू नॉर्मल वाटर दिया है, साफवाला वाटर नहीं दिया है और साथी में अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आते हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और किसी के लिए helpful हो तो उनसे share करें और कोई भी सवाल हो तो comment section में पूछ सकते हो Till then, happy gardening!